हेलो, आज मैं आपको बताऊंगा हम कैसे यूज़ करते हैं dishwasher. तो ये बोश का dishwasher है, मैंने इसको ऑलरेडी लोड किया हुआ है। तो इसमें तीन सेक्शन होते हैं। पहले सेक्शन में हम जनरली चम्मच और बाकी चीज़ें डालते हैं, जो छोटी चीज़ें हैं वो सब डालते हैं। और हमें ध्यान रखना है कि हमें ये सब उल्टा करके डालना है नीचे की तरफ से, क्योंकि पानी नीचे की तरफ से इसमें मारता है साफ़ करने के लिए। तो आप देखिए, इसमें मैंने प्लेट्स रखे हुए हैं, सारे उल्टा करके रखे हुए हैं। कप्स रखे हैं, ये भी उल्टा करके मैंने रखा हुआ है, क्योंकि पानी नीचे की तरफ से मारता है, ये ध्यान रखिएगा। ये देखिए, इसमें मैंने बड़े बर्तन रखे हुए हैं, वो भी मैंने उल्टा करके रखा हुआ है, ये ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे है डिटर्जेंट का, कि अगर आपके पास डिटर्जेंट है आप इधर डाल के इसको लॉक कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे डिटर्जेंट यूज़ नहीं करता हूँ, इस वजह से मैं लिक्विड यूज़ करता हूँ। तो जनरली मैं लिक्विड इस जगह पे ऐसे डाल देता हूँ। लिक्विड डाल के हमें ये सब अच्छे से अंदर कर देना है। इसको बंद करने से पहले यहाँ हमारे पास इसके मेन्यूज़ हैं। तो मेन्यूज़ में मैं ऑन करता हूँ। यहाँ से ऑन करते ही यहाँ पे देखिए लाइट जल जाता है। ये इको पे रहता है, तो इसको आप इको पे ही रहने दे सकते हैं। देखिए इको पे अलग से लाइट एक जल रहा है, इको पे रहने दे सकते हैं। यहाँ पे अलग-अलग यहाँ पे फंक्शन है, तो जनरली इंटेंसिव यूज़ कर लीजिए। उसका नेक्स्ट, नेक्स्ट आपको जो भी मोड यूज़ करना है अपना मोड सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे आप बाय डिफ़ॉल्ट टाइम सेट हो जाएगा। स्टार्ट करिए, स्टार्ट करते ही इसको बंद कर दीजिए। बंद करेंगे, नीचे यहाँ लाइट जलेगा और ये स्टार्ट हो जाएगा। जब ये एंड होगा तो एंड में बीप आवाज़ आएगी, तो समझिए कि आपके बर्तन सारे साफ़ हो गए हैं। Thank you.